पिछले दो साल से करोना ने जिंदगी की वाट लगा रखी है और वर्क फ्रॉम होम करा करा के कंप्रियों ने जिंदगी बरबाद कर दिये टार्गेट बढ़ा दिये और इंटरनेट और बिजली के पैसे भी हम ही भर रहे हैं बच्चे भी स्कूल नहीं जा रहे हैं दिन बर रोंदू सीरियल देखने पड़ रहे हैं, OTT पर भी पिछले कुछ टाइम से बॉलिवुड ने बावासीर मचा रखी है। इसी बीच दे फैमली मैन ने आकर थोड़ी सी रहती है। और फाइनली आपका स्वागत है तब फैमली मैन सीजन टू के रिव्यू में। देखो भाई नाम से तो फैमली मैन हैं, लेकिन इस बार सवाल एक फैमली का नहीं बलकि लाखों फैमली का है। इन सब फैमली की किस्मत की चाबी हमारे शिरिकांत भाई के हाथों में हैं। इस बार खत्रा थोड़ा इंटरनेशनल है। कहानी इस बार शिरलंका में शुरू होती है जहां पर कुछ लोग एक स्पेशल मुमेंट की तैयारी कर रहे हैं। जहां गालियों का नहीं गोलियों का शोर सुनाई देता है। ये लोग खुद को फ्रीडम फाइटर समझते हैं जो अपनी पहचान की अजादी की लड़ाई के लिए लड़ रहे हैं। खुद की गर्वर्मेंट के साथ जान लेनी हो या देनी हो खुण खराबे के इस खेल से इनको कोई फरक नहीं पड़ता। ये खुद को कहते हैं सेवियर जो अपनी सोच की रक्षा कर रहे हैं। अब फोकस मुमबे की और करते हैं। जहां पर गेम्स के रूल्स ही नहीं शिरिकांत भाई ने तो गेम को ही पूरा चेंज कर दिया है। मारधार, गाली, गलोच ऐसी चीज़े तो उनकी लाइफ में एक्जिस्ट ही नहीं करती। अब उनका नया हथ्यार है कंप्यूटर और मिशन है अपने बॉस की कंपनी को उन्चाई तक लेके जाना। जी हां, अपने शिर्कांत भाई की जिंदगी की 50% डोर उनके नन्ने मुन्ने गुसैल बॉस के हाथों में हैं। बाकी बची हुई 50% डोर उनके परिवार के कंट्रोल में हैं। फैमली में बच्चे बड़े हो चुके हैं। यहां तक की फीमेल चाईल्ड तो अपनी अलग दुनिया बसाने के लिए भी तैयार है और वो भी अपने ने नवेले बॉइफरंट के साथ। और भावी जी, भावी जी का गुसा तो अब चान तक पहुँच चुका है और उनके जानी दुश्मन श्री भाईया घर से जाते तो हैं लेकिन घर वापिस आ जाते हैं। यानि पैमली में टेंशन का महौल जादा तर बना ही रहता है और भागने का तो कोई आप्शन है ही नहीं। बस अब एक ही इनसान है जो श्री भाईया को अपनी लाइफ से जोड के रखता है जो है जेके जो की अभी किसी सीक्रेट मिशन के लिए चन्नेई में रुका हुआ है। जैसे पडोसी के घर में उचल कूद होती है तो अपनी एकदम गायब हो जाती है। वैसे ही हाल हमारे इंडिया और शिलंका के भी हैं। वे फ्रीडम फाइटर वाली तैयारियां और जेके आपस में कैसे कनेक्ट हैं ये सारी चीज़े तो आप शो देखकर ही पता गरिए। बस इस सब में जो कॉमन चीज़ है वो है राजी। राजी इस लड़की की शकल को देखकर कोई भी धोका का सकता है क्योंकि ये है एक स्पेशल सीक्रेट एजेंड जिसने जूट का नकाब ओड रखा है। राजी लोगों को स्वर्ख पहुंचाने में बहुत माहीर है। मतलब की जैसे ही नजर हटी दूसरे ही पल आपकी सांसों पे फुल स्टॉप। राजी को इन शॉट आप लोग लेडी यमराज भी बोल सकते हैं। एक फूर्थ एंगल और है जो की सासमुंदर पार लंदन में है। दुश्मन का दुश्मन दोस्त ये वाली कहावद तो आपने सुनी होगी। बस यही खेल पाकिस्तान भी खेल रहा है। इन शॉट समझ की अपने देश पर अटैक होने वाला है। जिससे की देश को बचाने के लिए फैमिली मैन को पुराने सूपर हीरो वाले अफ़दार में आना ही होगा। क्योंकि मेन विलन है मैन आफ स्टील हमारे एरो प्लेन भीया जो आसमान में तबाही मचाने के ख्याल रखते हैं। ब अच्छा तो इस बार का फैमिली मैन नहीं है। सबसे बड़ी दिक्कत जानते हैं क्या है कि शो के चो मेकर्स हैं कुछ ज्यादा ही सेफ खेल गए हैं। इसमें ऐसा लग रहा है कि हर एक चीज 101 बार सोच कर डाली गई हो। इस बार पॉलिटिक्स, आइडिलोजी वाले डाय जो हैं वो हैं तमिल में, 30% इंगलिश और 20% हिंदी, इन दोनों को मिला के 50%. अब 2019 का जो सीजन वन था, उसका सारा का सारा फैन वेस था हिंदी लैंग्वेज वाला। तो ऐसे मैं सब्टाइटल पढ़ पढ़ कर लोगों को कहानी समझ तो आ जाएगी, लेकिन उससे जो स्पीड, मेकर्स ने एक से लेकर 7 एपिसोड तक इसकी कहानी को बेवज़ा खीचा है। और लास्ट में, फास्ट और फ्यूरेस की तरह शो खतम करने के चक्कर में शो का फन जीरो, क्लाइमेक्स बिलकुल ठंडा। लेकिन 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 अगर सीजन वन को डिबे में ब चार चान लगा दिये हैं। इस शो में इनके दो साइड नजर आते हैं। एक तो डरी हुई, कमजोर, लोगों से बचकर रहने वाली और दूसरी, बदले में अंधी, एंजल आफ डैथ, जो की लोगों में मौत का तोफा बांटती है। कमाल की बात ये है कि इनके डायलोग शो में साइड एक्टर से भी कम हैं, लेकिन इनको शब्दों की जरूरत ही नहीं है, ये नजरों से ही बवाल मचा देती हैं। इतना टैलेंट रखती हैं ये अपने आप में। दूसरे हैं मनोज सर, जिनके बारे में तो क्या ही बोलें। मनोज वाजपेई एक्टिंग के फ राइट, फनी करेक्टर और राजी जैसी टार करेक्टर की स्टोरी को एक साथ जोड़कर बहुत अच्छे से फिलबाया गया है। दो अलग लग नरेटिव की स्टोरी को दर्शाने के लिए डिरेक्टर को एक सलूट तो बनता है। एक अफीसर जो की एक हाथ में मेडल, जो माँ-बाद के अलग होने का सच पता है लेकिन अपना फ्यूचर किसी और के बीच में तलाश रही है। एक फाइटर जो दुश्मनों को मार कर बच्पन से जल्ती हुई अपने मन की आग को शान्त करना चाहती है। इसी तरह हर एक करेक्टर को बहुत ही अच्छी तरह से एक अंडा है लेकिन बिना कंपैरिजन के देखा जाए तो पूरी रात में कंप्लीट करने से खुद को नहीं रोक पाओगे। मेरी तरफ से शो को थ्री एंड हाफ स्टार्स हैं। एक स्टार शिरिकांत और राजी को शो में रेल की पट्रियों की तरह इस्तेमाल करने के एक स्टार देशभक्ती, रिवेंज, फन इन सब को एक ही शो में दिखाने के लिए और आधा स्टार साइड एक्टर्स के जबरदस्ट परफॉर्मेंस के लिए। अगर नेग्टिव की बात की जाए तो एक स्टार लेंगवेज के लिए कटता है क्योंकि सब्टाइटल्स प पांच एपिसोड की स्टोरी को खीच कर 9 एपिसोड का करने के लिए। तो दोस्तो इसी के साथ खतम होता है हमारा फैमली मैन सीजन 2 का रिव्यू। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए अपने दोस्तों के साथ शेर या बहुत गर्म लगा या पहले सीजन के मुकाबले इसको आप कितने स्टार्स देना चाहेंगे थैंक यू।